योग, इसके प्रकार, महत्व, आसन वगैरह वगैरह, इसे लेकर तमाम तरह की खबरें आप देखते हैं, लगातार देख रहे हैं। योग यानी ऐसा अर्जित किंतु विलुप्त ज्ञान जिसे लेकर बहुत पहले बहुत कुछ किया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पर भारतीय चिंतन और दर्शन आगे की सुध लेने वाला है, बीती को बिसार देने वाला है। लिहाजा हम भी आज आगे की बात करेंगे। योग हैरानी की हद तक काम करने वाला है। आप जिस जीवन शैली को जी रहे हैं या जीने जा रहे हैं, किसी भी परिस्थिति में, स्थिति में जिस अदृश्य दानव से आपका मुकाबला होना है उसका नाम है तनाव। देखते ही देखते यह समाज की सबसे बड़ी बीमारी बन गया और अब आप चाहें या ना चाहें, आपके अंदर यह है, जैसे कलयुग में परीक्षित के मुकुट में आया था। तो अब किया क्या जाए? बहुत आसान जवाब है, सिर्फ 10 मिनट आपको निकालना है। अनुशासित होकर आदत बनानी है योग की। तो आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और तमाम जगहों पर अब तो अंतर्राष्ट्रीय हो चला है योग, और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर अलग-अलग जगहों पर आयोजन हुए। उनकी तमाम तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई किस तरीके से योग किया जा रहा है अलग-अलग शहरों में। कई जगह पर जल योग की तस्वीरें आई हैं, हैरत अंगेज आसन किए जा रहे हैं, छोटे-छोटे बच्चे जिस तरह से आसन कर रहे हैं वो आपको हैरान कर देगा। कई जगह खास व्यवस्था भी की गई थी। इस बार की थीम वसुधैव कुटुंबकम पर रखी गई। खुद प्रधानमंत्री ने बाकायदा एक वीडियो संदेश जारी किया। सेना के मोर्चे से, अर्धसैनिक बलों के मोर्चे से ऐसी तस्वीरें आई हैं जहां सामान्य जीवन
दोनों हाथ नीचे, हस्तासन, अर्थात पैर, हाथ, हाथ को पैर से लगाना पाद हस्तासन कहलाता है।
दूभर हो वहां योग किया गया। अलग-अलग जगहों पर आयोजन किए गए। सेठानी घाट के आयोजन की तस्वीरें आप देख रहे हैं। तो इस तरह तमाम ये आयोजन किए गए।
दोनों हाथ इसे करने से होते हैं। वापस सांस भरते श्वास भरते हुए धीरे धीरे पीछे की ओर झुकिए।
और तनाव, आज का जो पहलू जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं वो है तनाव, जो गाहे बगाहे चाहे अनचाहे आपके जीवन का हिस्सा हो गया।
दोनों आंखें खुली रखना है। सावधानी यह रखना है, हमको हाई ब्लड प्रेशर या चक्कर आने।
क्यों? क्योंकि जिंदगी में भागदौड़ लगातार लगी हुई है।
से मैं अपने देश के भाइयों और विश्व समुदाय से विश्व एकता के प्रतीक योग को अपनाने का आह्वान करता हूं। हमारी सांस्कृतिक सोच वसुधैव कुटुंबकम को परिभाषित करता है।
तो दो योगाचार्य जो फटाफट अंदाज में जिनसे हम चर्चा करेंगे और ये जानेंगे कि किस तरह से योग को जीवन में शामिल किया जाए और इस तनाव को टाटा बाय बाय किया जाए। ज्योति जी हमारे साथ योगाचार्य हैं। ज्योति जी बहुत बहुत स्वागत। ब्रजेश कुमार गुप्ता साहब आप भी योगाचार्य हैं। दोनों आचार्यों का बहुत बहुत स्वागत। ब्रजेश जी, पहले मैं आपके पास आ रहा हूं। हम सब नहीं चाहते कि तनाव हो, पर दरअसल जीवन शैली ऐसी हो गई है कि तनाव होगा।
धन्यवाद सर। जी सर।
तनाव बीमारियों की जड़ है और योग के जरिए इससे हम बच सकते हैं। ब्रजेश जी।
जी सर, जी सर। एक्चुअली अगर हम देखें तो आज का जो हमारा लाइफ स्टाइल है वो बहुत भाग दौड़ वाला हो गया है। सोने का समय रहा नहीं, खाने का कुछ समय रहा नहीं, और अभी जितनी भी हमारी व्यस्तताएं हैं तो हम कहीं ना कहीं नेचर से थोड़ा सा दूर हो रहे हैं और उसी का दुष्परिणाम है कि हमको बीमारियां गाए बजाए घेर रही हैं। इससे बचने का सबसे आसान तरीका है सर योग का। अगर हम देखें आज योग को तो वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व ही हमारा परिवार है, जैसा आज मोदी जी ने नारा दिया है, अयम निज परोवेति गणना लघु चेत्साम उदार चरता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम। मीन्स अगर हम पूरे विश्व को हमारा परिवार माने और परिवार मानते हुए सबको एक साथ योग रूपी जो हमारा मेडिसिन है उसको हम दें तो व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है।
हाँ। जी जी ठीक है ब्रजेश जी, जैसा आपने बताया कि इसके जरिए मात दी जा सकती है रोग को, तनाव को।
जब हम दैनिक जीवन में भागदौड़ इतनी करते हैं तो हमें आधा घंटा।
जी मैं आपके पास आ रहा हूं सर। ज्योति जी भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। एक बार फिर ज्योति जी आपका स्वागत। और सवाल मेरा ये, बड़ी भागती दौड़ती जिंदगी है, तो हम सब जानना चाह रहे हैं शॉर्टकट टिप्स, चूंकि हर चीज में आजकल शॉर्टकट चल रहा है, आ, लेकिन कई ऐसे आसन हैं, मसलन हम बस में ट्रैवल करते हैं, मेट्रो में ट्रैवल करते हैं, या अभी शायद थोड़ी देर के लिए मुझे विराम मिले तो मैं एक चेयर पर बैठ जाऊं, या इस तरह से क्या कोई ऐसे आसन हैं जो ज्यादा असर करें और जिन्हें हमें वक्त कम देना पड़े, या इस तरह से कम वक्त में भी हम उन्हें कर सकते हैं? ज्योति जी।
बिल, आ, बिल्कुल कर, कर सकते हैं सर। चेयर में बैठे हुए आप ट्विस्टिंग कर सकते हैं, राइट टू लेफ्ट ये ट्विस्ट कर सकते हैं।
हम्म
देन आप ये ऐसे क्रॉस ट्विस्ट कर सकते हैं, क्रॉस में आप कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे हैं कि जो आप चेयर में चेयर जो हम चेयर सूर्य नमस्कार भी होते हैं, सूर्य नमस्कार के पोस्चर भी आप चेयर में बैठे बैठे आप कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आप ब्रजेश जी, आपके पास भी आना चाहूंगा। तनाव हमारा एक सेंटर पॉइंट हमने ऐसे रखा है, आ, कैसे बचें इस, इस, इस तनाव से? तनाव से बीमारियों की लिस्ट तो बहुत लंबी है, उस पर हम चर्चा भी बहुत कर रहे हैं।
हम ट्विस्टिंग के साथ हम अनुलोम विलोम नाड़ी शोधन भी कर सकते हैं, प्राणायाम बैठे बैठे भी हम कर सकते हैं।
आज बचाव पे मैं चर्चा करना चाह रहा हूं। हाँ जी जी ज्योति जी, मैं आऊंगा आपके पास। ब्रजेश सर, सवाल मेरा आपके लिए, तनाव से कौन से आसन बचाएंगे और जो तेजी से किए जा सकते हों, कुछ मिनटों में किए जा सकते हों? ब्रजेश सर।
सर, सर सबसे अच्छा है तनाव के लिए हम डीप श्वसन करें, लंबे गहरे श्वास लें। आप अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, श्वास लें छोड़ें, श्वास लें छोड़ें, ऐसा कम से कम 8-10 बार अगर हम करते हैं तो आप देखेंगे जो कार्टिसोल हमारा हार्मोन बढ़ा हुआ रहता है धीरे धीरे कम होगा और आप तनाव से मुक्त होंगे। दूसरा, प्राणायाम की जो प्रक्रिया है, सरल प्राणायाम अनुलोम विलोम है, बाईं नासिका से लेना, दाईं से छोड़ना, फिर दाईं से लेना, बाईं से छोड़ना। अगर ऐसा आप 5 से 7 राउंड करते हैं तो आप यकीन मानिए तनाव धीरे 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 आपकी लाइफ से कम होने लगेगा। दूसरा होता क्या है, जब हम सोचते हैं कि दुनिया हमारे हिसाब से चले तब तनाव होता है। अगर हम ये मान लें कि भाई हम दुनिया के लिए बने हुए हैं, दुनिया में हम भी हैं, और हम हर बार ये कोशिश करें कि अगर कुछ भी गलत हो जाता है या कुछ हमारे अनुकूल नहीं होता है, स्थिति या परिस्थितियां हमारे विपरीत होती हैं, हम उसको एक्सेप्ट करें और जीवन में ये मान के चलें कि जो भी हमको परमात्मा ने दिया है वो अच्छा दिया है। संतोष अपने जीवन में लाएं, थोड़ा सा प्राणायाम की 5 मिनट की प्रक्रियाएं करें, जरा सा 5 मिनट जल्दी उठें और प्रकृति के सानिध्य में आप रहें तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपका तनाव दूर हो जाएगा। आप चेयर पे बैठे बैठे भी थोड़ा सा ट्विस्टिंग कर सकते हैं, फॉरवर्ड बेंडिंग कर सकते हैं, बैकवर्ड बेंडिंग कर सकते हैं, लेटरल बेंडिंग कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी योग की विधाएं हैं। आप चेयर पर सूर्य नमस्कार कर सकते हैं। आयुष मंत्रालय भारत सरकार का जो प्रोटोकॉल है 5 मिनट योगा ब्रेक, कि अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो लंच टाइम में 5 मिनट ब्रेक के लिए आप योगा कर लें। उसके लिए बहुत सिंपल से 2-3 आसन हैं। अगर आप समय अलाउ करें तो मैं आपको बता सकता हूं कि आप बैठ के भी आराम से तनाव मुक्त हो सकते हैं, भागदौड़ की जिंदगी से तनाव को बाहर निकाल सकते हैं।
जी, आ, कोई अगर आप ब, ब, इस तरह से डेमोन्स्ट्रेट कर सकें, कोई एक भी आसन अगर आप प्लीज बता सकें बैठे हुए, ब्रजेश जी।
सबसे पहले अगर हम देखें स्ट्रेचिंग में, यस सर, हाँ, चेयर पर हम बैठे हैं, दोनों हाथों को ऊपर ले जाएं और हाथों को पूरा स्ट्रेच कर दें, या तो हम मिला के रखें ज्वाइन करके, और फिर लंबे गहरे श्वास लें, 4 से 5 बार यहां श्वास लें,
हम्म,
फिर श्वास को छोड़ें। अब इसी में हम लेटरल बेंडिंग कर दें, यहां पर भी 4 से 5 श्वास तक हम रुकें, लंबे गहरे लें या साधारण रूप से रुकें, वो आपकी क्षमता अनुसार आप करें।
हाँ,
फिर दूसरी तरफ बेंड हो जाएं, फिर आप यहां पर अच्छे गहरे 4-5 श्वास लें, छोड़ें। ऐसा आपने किया और फिर धीरे से हाथ को नीचे लाए तो आप देखेंगे पांच या सात दिन में आप धीरे से धीरे तनाव से दूर होने लगेंगे, जो कार्टिसोल है वो कम होने लगेगा, डोपामाइन आपका बढ़ने लगेगा, हार्मोन आपके जो सेक्रीशन है एंडोक्राइन ग्लैंड के वो रेगुलेट होने लगेंगे सर।
जी। हाँ। जी जी। ज्योति जी के पास लिए चलते हैं। ज्योति जी, अगर आसनों में आपको जोड़ना चाहें एक बात, दूसरी बात, इस मोबाइल ने या कमबख्त मोबाइल ने, सोशल मीडिया ने, कंप्यूटर ने हमारी जिंदगी को टेढ़ा नहीं किया, मेरुदंड को भी टेढ़ा कर दिया है। आप झुके रहते हैं, पोस्चर जेस्चर आपके बिगड़े हुए हैं और आंख, इस पर सबसे ज्यादा असर है। सालों पहले एक डॉक्टर हुआ करते थे, डॉक्टर कोठारी, वो अक्सर दवाओं से पहले ये लिखा करते थे कि आप त्राटक करिए।
जी।
इसको लेकर भी अगर आप कोई रोशनी डालें ज्योति जी।
जी बिल्कुल। आ, सर मैं बोलना चाहूँगी कि जो सिटिंग के जो थे चेयर के आसन, उसमें हम ताड़ासन, अर्ध ताड़ासन करते हैं। स्पाइन के लिए बहुत अच्छी है, आपने बोला मेरुदंड, तो आप ये खींच कर रखें, लंबी गहरी श्वास लें और फिर थोड़ा देर सामान्य श्वासें लेते रहिए और फिर धीरे से सांसों को छोड़ेंगे। फिर इसी तरह हम करेंगे, ये इस तरह से आप दो से तीन बार दोहरा सकते हैं। और जो हम खड़े होकर ताड़ासन करते हैं, तिर्यक ताड़ासन, ये हम बैठे बैठे भी कर सकते हैं। सांस लेंगे और छोड़ते हुए हम दाईं ओर, फिर सांस लिए छोड़ते हुए बाईं ओर। इस तरह से हम इस अभ्यास को दो से तीन बार हम दोहरा सकते हैं। और कंटिन्यू अगर हम चेयर में बैठे हैं तो वो भी दिक्कत है, तो हमको थोड़ा-थोड़ा ब्रेक लेते रहना चाहिए, थोड़ी हमको, तो इस चीज़ से होगी। और मेरुदंड के लिए एक चीज़ और मैं बता दूं, मार्जरी आसन हम लोग करते हैं, वो काफ़ी स्पाइन, स्पाइन के लिए बहुत अच्छा है। जब हम जब मार्जरी करते हैं, सांस लेकर ऊपर करते हैं तो स्पाइन हमारा नीचे आता है, लोअर बैक पे प्रेशर आता है, लोअर बैक को रिलैक्स करता है। सांस छोड़ते हुए जब हम नीचे अपनी नाभि को देखते हैं तब हमारे अपर बैक पे प्रेशर आता है, तो ये अपर बैक रिलैक्स होता है। तो इस तरह से ये स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए भी बहुत अच्छा है।
जी आ, मैं इसी पर एक बात और आ, आ, हाँ हाँ मैं इस पर एक और चीज दरअसल आपसे जानना चाह रहा था।
और मोबाइल के लिए जैसे आपने बोला था जी, आंखों के लिए,
बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं कोई अलग नहीं हूं, मसलन मेरे यहाँ पे एक मशीन इस तरह से फिट होती है, यही मुझे बाकी दुनिया से जोड़कर रखती है।
जी जी
हेडफोन के इस्तेमाल बढ़े हैं और गर्दन में आप हमेशा एक दर्द महसूस करते हैं, वो हमेशा महसूस होता है, आप उसे नजरअंदाज करें वो एक अलग बात है, पर वो महसूस होता रहता है और कालांतर में जाकर वो एक गंभीर रोग बनता है।
जी
क्या इसके लिए, गर्दन के लिए ज्योति जी?
है बिल्कुल सर, आँखों के सूक्ष्म है, हमारे गर्दन के सूक्ष्म है। गर्दन के सूक्ष्म भाग में हमारे जैसे इंटरनेशनल प्रोटोकॉल में हमारा योग जो हमारे इक्कीस जून का प्रोटोकॉल है उसमें दिया हुआ है, गर्दन के अभ्यास, सांस लेकर हम पीछे जाते हैं और सांस छोड़कर हम सामने आते हैं। इस तरह से इस अभ्यास को करना है। अगर आपको सर्वाइकल की दिक्कत है बहुत ज़्यादा तो आप सामने बहुत ज़्यादा नहीं झुकेंगे, आप थोड़ा स्ट्रेट रखेंगे, आप बैक बेंडिंग ज़्यादा करेंगे, फिर आप दाईं ओर, फिर बाईं ओर, इस तरह से आप दाईं कनपट्टी को हम नीचे शोल्डर पे गिराएंगे और इस तरह से आप इस करेंगे। और बहुत ही स्लो प्रोसेस में हम धीरे धीरे गर्दन को चारों ओर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज हम गोल घुमाएंगे। इसके बाद हम दोनों हाथ को हम कमर पे रखेंगे और शोल्डर को मूव करेंगे, बड़ा सर्कल बनाएंगे। बहुत लोग करते हैं तो ये इस तरह से छोटे छोटे करते हैं, ऐसे कुबड़ निकल जा रहा है। नहीं, आप चेस्ट को सीधा रखेंगे, शोल्डर सीधा रहेगा और बहुत ही स्लो मोशन में आप करेंगे तो आपको ये काफ़ी रिलैक्स होगा। और दूसरी बात आपने कहा कान के पास ये वाले पोर्शन में, तो आप ये कान को अप साइड और ये डाउन, इस तरह से आप तीनों दिशा में आप दोनों कान को पकड़ के आप खींचेंगे तो इससे काफ़ी रिलैक्स होगा। और यहाँ जो पॉइंट आपने एक रखा उसको हमको धीरे धीरे क्लॉक और एंटी क्लॉक वाइज हमको सर्कल करना है। ये आ, हमारा जो फिंगर है यहाँ पे हम इसको ऐसे clock then anti clockwise हम करेंगे।
जी, कान खींचने वाली एक्सरसाइज का, कान खींचने वाली एक्सरसाइज का एक फायदा यह रहेगा कि आपको अपने माता पिता और गुरुजन की याद आते रहेगी, और अगर कुछ गलत आप कर रहे हैं तो एक्सरसाइज के साथ आ, ये एडवाइस एकदम फ्री रहेगी कि आप उन्हें याद करें। आ, मैं ब्रजेश जी आपके पास आना चाह रहा हूं। जीवन शैली का जिक्र हम कर रहे हैं, मोबाइल के इस्तेमाल का हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, पोस्चर और जेस्चर भी बहुत ज्यादा बदल रहा है। आ, आपने देखा होगा ज्यादातर जो तरुण बच्चे हैं जिन्हें भागता दौड़ता रहना है, वो कुछ ऐसे टिल्ट झुके से होकर चलते हैं। ये आपने भी महसूस किया होगा, इससे भी हम बदल सकते हैं ब्रजेश सर?
यस सर, बिल्कुल बदल सकते हैं। एक्चुअली अगर हम देखें तो वक्त के साथ तीन चीज़ें बहुत हुई हैं हमारे साथ में। एक तो गर्दन का दर्द, दूसरा कमर का दर्द और घुटने के दर्द। ये अगर हम पोस्चर थोड़ा सा बदल लें, खान पान को थोड़ा सा हम बदल लें कि सीधे बैठने की हमेशा आदत डालें, बच्चों को भी डालें, और पलंग पे जब बच्चे बैठे होते हैं तो बैठ के अपनी स्टडी ना करें, सोफे पर ना बैठें, कुर्सी पर अच्छे आराम से बैठें, पीठ हमेशा सीधी रखें।
हम्म।
तो थोड़ा सा अगर हम लाइफस्टाइल में अपने में चेंजेस लेकर आएँ तो तीन चीज़ों से हम बच सकते हैं, गर्दन का दर्द, कमर का दर्द और घुटनों का दर्द। क्योंकि चार जो मेजर मसल्स हैं कमर गर्दन की, पेक्टोरलिस मेजर, डेल्टोइड, स्केपुला, ये अगर थोड़ा सा भी इनमें प्रॉब्लम होती है तो गर्दन का दर्द होगा। तो जहां तक हम योग की प्रक्रियाएं करते हैं, क्रियाएं करते हैं, वो स्ट्रेचिंग की इसीलिए करते हैं कि कंप्रेशन और रिलैक्सेशन के द्वारा जो हमारी six three hundred thirty nine muscles हैं, बोन्स हैं, टेंडन है, लिगामेंट है, वो सब खिंचे रहे और उनमें कोई भी ऐसी प्रॉब्लम ना हो तो हमको हम हमारे जीवन को बड़ा अच्छा सा जी सकते हैं अगर हमारा पोस्चर बहुत अच्छा है, बैठने का उठना तरीका।
हम्म। जी जी।
बच्चों को भी यही सिखाएं।
तो अभी हमारे जो योगाचार्य लगातार बता रहे हैं, कुछ लोग बहुत ध्यान से सुन रहे होंगे, कुछ को लग रहा होगा ये क्या है और ये क्या है, ये आपको तब समझ में आएगा जब आपके सामने व्याधि खड़ी होगी, आप डॉक्टर के सामने खड़े होंगे और डॉक्टर कहेगा इसका तो कोई परमानेंट सॉल्यूशन है नहीं। डॉक्टर भी, एलोपैथी का डॉक्टर भी आपको बोलेगा, जिससे आप गोली लेने गए, वो आपको कहेगा कि आपको योग करना चाहिए था। खैर, वो तब इस एपिसोड को देख लीजिएगा यूट्यूब पे जाकर। मैं ज्योति मैडम आपके पास आना चाह रहा हूं। एक बड़ा अच्छा जो आसन है बैठकर किया जा सकता है और इसके बड़े हैरतअंगेज परिणाम मिले, सकारात्मक परिणाम, वो है भ्रमर गुंजन, खासतौर पे अवसाद के मामले में। तनाव के बाद अगला स्टेज अवसाद ही है, इसे लेकर प्लीज कुछ।
जी जी आ, हम जो भ्रमर भ्रमर करते हैं उससे हमारा जो हमारे जो जो हमारा कपाल है उसमें एक जो भ्रमर होती है उसके साउंड से पूरी हीलिंग होती है हमारी। हम अगर हम अगर आपको नींद की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा अगर तनाव है, अवसाद है, तो आप सोने से पहले सात बार इस अभ्यास को ज़रूर करें तो बहुत लाभ होता है। भ्रामरी प्राणायाम हम करते हैं, हम भ्रमर भी करते हैं, जो हम बाईं और दाईं हाथ को एक दूसरे अंजलि जैसे हम नाभि के पास रखते हैं, ये हमारा भ्रमर कहलाता है।
जी।
उसके बाद हम उसके बाद हम भ्रामरी करें तो और भी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है।
जी जी चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
हालांकि शुरुआत में लगा कि सवाल आ, कुछ कम ना हो, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इतने सारे सवालों की श्रृंखला है, लेकिन फिर भी वक्त की अपनी सीमाएं हैं। आप दोनों योगाचार्यों का बहुत बहुत धन्यवाद और इस बात के लिए भी धन्यवाद कि आप जिस दिशा में तमाम पीढ़ियों को ले जा रहे हैं, चाहे वो बच्चे हों, जवान हों, बुजुर्ग हों, उनकी तरफ से मैं एक खास शुक्रिया और अदा करना चाह रहा हूं कि अगर आप जीवनचर्या बदल लें, दस मिनट का अनुशासन आप कर लें, तो prevention is better than cure. ये प्रैक्टिकली आप कर पाएंगे, इससे आप प्रैक्टिकली आप कर पाएंगे ये तमाम लोगों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। योग को लेकर हम चर्चा कर रहे थे, ग्राफिक्स के जरिए हमने आपको तनाव से उपजी बीमारियां भी बताई और तनाव को कैसे आप कम कर सकते हैं ये हमारे योगाचार्यों ने बताया, किस तरह के आसन है उसको लेकर आप लगातार देख ही रहे हैं। दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। योग को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए। नमस्कार।